Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? I hope आप लोग सब ठीक है, अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कवर अप कर रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो आपका ज्योग्राफी जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड है। आज हम डिफरेंस जानेंगे गाडगिल रिपोर्ट और Kasturirangan Report के बारे में। आई कहाँ से ये, क्या पर्पस था इसका, इस रिपोर्ट को लाने का। 2013 में Kasturirangan Report लाई गई जो आज तक इम्प्लीमेंट नहीं हुई है। कोई ना कोई कंट्रोवर्सी, कोई ना कोई मुद्दा जो है, इशू जो है वो देखने को मिलता है। आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स के बारे में जानते हैं, क्योंकि Kasturirangan और गाडगिल कमेटी जो है वो स्पेशली किसके ऊपर लाई गई थी, वेस्टर्न घाट्स के ऊपर। वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट्स आपको देखने को मिलते हैं। वेस्टर्न घाट्स में गुजरात, गोवा, महाराष्ट्र, ठीक है, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, छः ऐसे स्टेट्स हैं जो वेस्टर्न घाट्स में आते हैं और तमिलनाडु भी वेस्टर्न घाट का पार्ट है। क्लियर? वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु, चार ऐसे स्टेट्स हैं जो ईस्टर्न घाट्स में आते हैं। और यहाँ पे हम स्टडी करेंगे किसके बारे में, वेस्टर्न घाट्स के बारे में, जो स्पेशली जो रिपोर्ट लाई गई थी गाडगिल रिपोर्ट और Kasturirangan Report. Kasturirangan Report जो आई थी वो 2013 में आई थी। आज जो ईयर चल रहा है 2021 चल रहा है, बट आज तक भी वो इम्प्लीमेंट नहीं की गई है। इशू क्या है, क्योंकि कर्नाटका जो स्टेट है, यहाँ पे आप देखिए कर्नाटका जो है ये क्या कर रही है, ये अपोज कर रही है Kasturirangan Report की। क्यों? क्योंकि बहुत सारा एरिया जो है वो कर्नाटका के अंडर आता है, स्पेशली फॉरेस्ट एरिया जो काफ़ी ज़्यादा फ्रिजाइल एरिया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट की जो चीज़ें हैं, ठीक है, अगर यहाँ पे ये Kasturirangan Report की रिकमेंडेशंस जो दी गई थी वो इम्प्लीमेंट हो जाए तो वहाँ के जो लोग हैं, स्पेशली जो ट्राइबल्स कम्युनिटी है और भी जो विलेज गाँव आसपास जो देखने को मिलते हैं, वहाँ पर जो लोग रहते हैं, ठीक है, उनको वहाँ से डिस्प्लेस किया जा सकता है। तो इसलिए जो लाइवलीहुड की जो कंडीशन है वो जो है अस्त व्यस्त हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए जो कर्नाटका गवर्नमेंट है इस मुद्दे को लेके काफ़ी ज़्यादा अपोज कर रही है, इस इशू को लेके, इसलिए ये रिपोर्ट जो है अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं की गई है। तो आइए इसके बारे में और डिटेल में हम जानते हैं। या इस मैप में आप देखिए वेस्टर्न घाट्स जो हैं इसको अलग-अलग कैटेगरीज में भी डिवाइड कर रखा है, ठीक है। गुजरात से महाराष्ट्र और गोवा वाला जो एरिया उसको नॉर्दर्न वेस्टर्न घाट्स के नाम से जाना जाता है। कर्नाटका, कर्नाटका वाला एरिया जो है और महाराष्ट्र वाले यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, कर्नाटका, केरला, बीच में महाराष्ट्र भी आ जाता है थोड़ा सा पार्ट, तो इसको सेंट्रल वेस्टर्न घाट्स के नाम से जाना जाता है। नीलगिरी आप देख सकते हैं, नीलगिरी जो हिल्स है तो कुछ जो है वो तमिलनाडु में भी आती है और कुछ केरला में भी आती है, ठीक है। तो सदर्न वेस्टर्न घाट्स जो है केरला और तमिलनाडु का जो पार्ट रहेगा वो सदर्न वेस्टर्न घाट्स का यहाँ पे डिवाइड किया गया है। टोटल जो है इसको चार पार्ट्स में वेस्टर्न घाट्स को डिवाइड कर रखा है। क्लियर?
आइए अब जानते हैं कस्तूरी रंगन जो कमेटी थी स्पेशल जो वेस्टर्न घाट्स के ऊपर बनाई गई, तो रिसेंटली ही गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका के द्वारा सेंटर को, सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या इन्फॉर्म किया गया है कि हम कस्तूरी रंगन कमेटी की जो रिपोर्ट है हम उसको अपोज करते हैं, हम उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर, करेंगे, ठीक है। तो हम इसकी, इसके ऊपर जो है मुद्दा जो है ये इशू जो अभी बरकरार रहेगा, ठीक है। अपोज करने की बात की गई है वेस्टर्न घाट्स के ऊपर जो कस्तूरी रंगन कमेटी की जो रिपोर्ट निकल के आई थी। Kasturirangan Report जो है इनके द्वारा क्या बोला गया इस रिपोर्ट में कि जो वेस्टर्न घाट्स का 37% टोटल एरिया है उसको डिक्लेयर किया जाएगा इको सेंसिटिव एरिया। अब इको सेंसिटिव एरिया क्या रहता है इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। कर्नाटका गवर्नमेंट का ये ओपिनियन था अगर ये जो वेस्टर्न घाट्स का जो 37% जो पार्ट है अगर उसको इको सेंसिटिव एरिया में कन्वर्ट कर दें या इको सेंसिटिव एरिया डिक्लेयर कर दिया जाए तो सबसे ज़्यादा अफेक्ट, एडवर्सली इफेक्ट पड़ेगा लाइवलीहुड जो है लोगों का उस रीजन में, ठीक है। तो हम यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, ये मुंबई वाला पार्ट है, महाराष्ट्र, वेस्टर्न घाट्स ये सारा आ जाता है, ठीक है, ऊटी, मुन्नार। तो ये वन जो one lakh sixty four thousand two eighty square square kilometre का जो एरिया है वेस्टर्न घाट्स इसमें कवर किए जाते हैं टोटल। तो इसमें छः स्टेट्स आपको देखने को मिलती है, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, केरला, कर्नाटका और तमिलनाडु, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया मैंने, क्लियर है इतना। तो अब देखते हैं इको सेंसिटिव एरियाज होते कौन-कौन से हैं, ठीक है। अगर कोई ये एरिया है, ठीक है, इसके 10 किलोमीटर के आसपास का जो एरिया है अराउंड जो प्रोटेक्टेड एरियाज है, स्पेशली सपोज करो ये नेशनल पार्क है, तो इसके आसपास जो 10 किलोमीटर अबव एरिया है इसको इको सेंसिटिव एरियाज माना जाता है, क्लियर। तो नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के आसपास 10 किलोमीटर जो विद इन लोकेटेड है that is eco sensitive areas. तो इको सेंसिटिव एरियाज नोटिफाई किसके द्वारा किए जाते हैं, this is important for exam, ठीक है। तो इको सेंसिटिव एरियाज जो हैं ये नोटिफाई किए जाते हैं ministry of environment forest and climate change के द्वारा, और किसके अंडर इसको रखा गया है, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंडर इसको रखा गया है, क्लियर। एम क्या है इसका कि हमने रेगुलेट करना कुछ जो एक्टिविटीज़ रहती है अराउंड नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास। एक्टिवि-, एक्टिविटीज़ यानी कि एग्जाम्पल मैं आपको देख सकती हूँ, डेवलपमेंट नहीं कर सकते वहाँ पे, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं हम क्रिएट कर सकते हैं, माइनिंग जो है उसका, उसको बैन कर रखा है वहाँ पे, प्रोहिबिट कर रखा है, ठीक है। तो ये जो सर्टेन एक्टिविटीज़ हैं इसको रेगुलेट किया जाता है स्पेशली नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के आसपास जो 10 किलोमीटर के आसपास जो एरिया है, ठीक है। ये जो एरिया है इको सेंसिटिव एरियाज जिसको हम बोलते हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्रिजाइल होता है और काफ़ी ज़्यादा वीक होता है। यहाँ पे हम माइनिंग वगैरह जो है बिल्कुल नहीं कर सकते हैं क्योंकि कंडीशंस जो है लैंडस्लाइड, लैंडस्लाइड की जो कंडीशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। केरला में अभी फ्लड आए, लैंडस्लाइड काफ़ी ज़्यादा हुए, लोगों की जान गई, तो यही कारण है, ठीक है। उसके अलावा मिनिमाइज़ किया जाता है जो स्पेशली जो नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है फ्रेजाइल इकोसिस्टम के ऊपर, ठीक है, उसको हमने कैसे उन एरियाज़ को प्रोटेक्ट करना है, स्पेशली इको सेंसिटिव एरियाज़ इसलिए ही डिक्लेयर किए जाते हैं। तो I hope आपको इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। अब हम बात करते हैं कस्तूरी रंगन जो रिपोर्ट आई थी, कमेटी की रिपोर्ट आई थी उनकी रिकमेंडेशंस के बारे में, तो इनके द्वारा प्रपोज किया गया, कस्तूरी रंगन जो कमेटी थी इनके द्वारा ये बोला गया कि रफली जो सिक्सटी थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है, एरिया, उसको डिक्लेयर किया जाएगा इको सेंसिटिव एरिया, ठीक है। तो सिक्सटी थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर के अंडर जो only twenty thousand six hundred sixty eight square kilometre जो एरिया है वो सीधा का सीधा कर्नाटका के अंडर आता है और उसमें one thousand five hundred seventy six villages cover होते हैं, क्लियर। इसलिए कर्नाटका जो है वो अपोज कर रहा है इस कमेटी को, क्लियर। आप देख सकते हैं 2013 में ये रिपोर्ट आई थी, आज तक 2021 तक इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, ठीक है। तो आने वाले टाइम में देखो क्या कंडीशंस बनती हैं, अगर कोई भी अपडेट होगी वो हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। बाउंड्री जो है इसके साथ साथ मोस्ट जो केसेस देखने को मिले, स्पेशली लीगली ड्रामेटिक जो नेशनल पार्क्स है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ है, टाइगर रिजर्व्स है, फॉरेस्ट डिवीजन्स है, ठीक है, उनको भी ध्यान में रखते हुए ये सारी चीज़ें देखी जा रही हैं। रिपोर्ट के द्वारा रिकमेंड किया गया कि ब्लैंकेट बैन किया जाएगा। व्हाट इज़ ब्लैंकेट बैन? यानी कि बिल्कुल माइनिंग जो है वहाँ पे बिल्कुल नहीं होगी, बिल्कुल प्रोहिबिट किया जाएगा, ठीक है। रेड कैटेगरी जो इंडस्ट्रीज़ हैं, ठीक है, जो ज़्यादा पोल्यूटेड पोल्यूशन फैलाती हैं, ठीक है, तो इनको भी बैन किया जाएगा। स्पेशली जो थर्मल पावर प्रोजेक्ट्स है वो भी नहीं वहाँ पे इंप्लीमेंट किए जाएंगे। That that is blanket ban, clear. I hope आपको ये क्लियर हो, होगा कि कुछ भी बिल्कुल भी माइनिंग नहीं होगी, बिल्कुल बैन कर दिया जाएगा उसको, क्लियर। और साथ ही साथ जो इम्पैक्ट पड़ेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का फॉरेस्ट के ऊपर, वाइल्ड लाइफ के ऊपर, ठीक है, तो ये स्टडी की गई और परमिशन लेने की ज़रूरत है, अगर कोई चीज़ करनी है वहाँ पे तो परमिशन लेने की ज़रूरत है इस एक्टिविटीज़ के लिए, ठीक है, क्योंकि इम्पैक्ट जो पड़ता है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स का इस इस रीज़न के ऊपर तो वो काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि कई बार फ्लड आ जाते हैं, उसके अलावा लैंडस्लाइड हो जाती है, ठीक है। पेड़ अगर इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे क्रिएट करना तो पेड़ काटे जाएंगे, पेड़ काटने की वजह से जो लैंडस्लाइड होगा वो अलग से दिखेगा, ठीक है, तो उसकी वजह से लोगों की जान मान की हानि हो सकती है, क्लियर। उसके अलावा अगर बात करें तो जो वेस्टर्न घाट्स हैं इनको यूनेस्को हेरिटेज टैग का दर्जा भी मिल चुका है, ठीक है। डोमेस्टिक रिकॉग्निशन अगर देखें तो नेचुरल वेल्थ एग्जिस्टिंग करते हैं वेस्टर्न घाट्स में, थर्टी नाइन साइट्स लोकेटेड हैं वेस्टर्न घाट्स में, क्लियर। और डिस्ट्रीब्यूट करती है अक्रॉस द स्टेट. केरला में नाइनटीन है, कर्नाटका में टेन है, तमिलनाडु में सिक्स है, महाराष्ट्र में फोर। स्टेट गवर्नमेंट जो है उनका पॉइंट ऑफ व्यू अगर देखें डेवलप में और प्लान जो उनके बिल्ड करने के लिए, तो वो स्टेट गवर्नमेंट क्या कर रही है कि प्रोटेक्ट करना है, कंजर्व करना अगर रिसोर्सेज को, तो अपॉर्चुनिटीज़ जो है उस रीजन में, ठीक है, रिसोर्सेज को लेकर वो कम हो जाएगी लोगों के लिए, इसलिए कर्नाटका जो है वो इस चीज़ को अपोज कर रहा है, क्लियर। तो अब देखते हैं, ये तो हमने कस्तूरी रंगन कमेटी के बारे में देख लिया। अब गडगिल कमेटी का क्या मानना था तो उनके बारे में हम जान लेते हैं। गडगिल कमेटी जो थी, तो जितने भी वेस्टर्न घाट्स में स्टेट्स आते हैं उनके द्वारा बोला गया कि इंटायरली जो एरिया है वेस्टर्न घाट का उसको डिक्लेयर कर दिया जाए as a ecological sensitive area, ठीक है। तो ये गडगिल कमेटी जी के द्वारा बोला गया, ठीक है। तो ये जो एरिया है स्मॉलर रीजन आइडेंटिफाई किया गया, यानी कि अलग अलग जोन में इसको डिवाइड करने की बात की गई, जैसे ecological sensitive area first, ecological sensitive area जो है जोन जो है सेकंड और थर्ड, ठीक है। इस बेस पे जो कंडीशंस है यहाँ पे रखी गई ताकि नेचर का जो थ्रेट है ये कम देखने को मिले, इसलिए इसको कैटेगरीज में डिवाइड करने की यहाँ पे बात की गई गाडगिल कमेटी के द्वारा। सिक्स कंसर्न जो स्टेट्स हैं उनके द्वारा एग्री कर लिया गया, ठीक है, गाडगिल कमेटी के बारे में जो गाडगिल कमेटी के द्वारा जो रिकमेंडेशंस दी गई, ठीक है, और इनके द्वारा जो रिपोर्ट सबमिट की गई 2011 में की गई, और 2011 में इनके द्वारा तो रिपोर्ट सबमिट की गई, इनकी रिपोर्ट को आगे रिव्यू करने के लिए Kasturirangan कमेटी को जो है, ठीक है, वो सेटअप किया गया। क्लियर है? I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। उसके अलावा अगर हम बात करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं 2012 में इन्वायरमेंट मिनिस्टर के द्वारा कॉन्स्टिट्यूट किया गया high level working group Western Ghats के लिए स्पेशल, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने सुंदर हैं ये, ठीक है। तो अंडर जो Kasturirangan जो कमेटी यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूट की गई, क्लियर, तो इसके द्वारा Kasturirangan कमेटी के द्वारा एग्जामाइन किया गया कि गाडगिल कमेटी की जो रिपोर्ट है वो होलिस्टिक है या मल्टी डिसिप्लिनरी है या नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये Kasturirangan कमेटी के द्वारा एग्जामाइन की गई। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब हम डिफरेंस देख लेते हैं गाडगिल कमेटी और Kasturirangan कमेटी में, ठीक है, ताकि आपके माइंड में कोई भी डाउट ना रहे, ठीक है। तो इंटायरली वेस्टर्न घाट जो है इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया डिक्लेयर करने की बात की गई गाडगिल कमेटी के द्वारा। Kasturirangan कमेटी के द्वारा बोला गया कि 37% जो पार्ट है वेस्टर्न घाट का वो इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बोली गई। रिकमेंडेशन जो है इनकी गाडगिल कमेटी की, इनको इनके द्वारा बोला गया कि बॉटम टू अप अप्रोच लेके चलनी है हम लोगों को। ग्राम सभा को जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल रोल जो है वो प्ले करना पड़ेगा उस एरिया के जो ग्राम सभा रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात की गई Kasturirangan कमेटी में कि गवर्नमेंट और जो ब्यूरोक्रेसी है उनको साथ में मिलकर यहाँ पे काम करना पड़ेगा। रिकमेंडेशंस जो रही three grades ecological sensitive zones की, थ्री ग्रेड्स यानी कि वन टू और थ्री मैंने आपको अभी बताया ना लास्ट वाली स्लाइड्स में, ठीक है। तो इनको इनके द्वारा बोला गया कि तीन जोन में इसको डिवाइड किया जाएगा। Kasturirangan कमेटी के द्वारा बोला गया कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो प्लांट्स हैं, ठीक है, तो उनको परमिट किया जाएगा, यानी कि इन सब चीज़ों की मनाही होगी उस एरिया में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फ्रिजाइल एरिया रहता है, ठीक है। तो जो वेस्टर्न घाट्स वाला जो एरिया उसको कंजर्व करने की ज़रूरत है। Ministry of environment and forest climate change जो है यहाँ पे मिनिस्ट्री काम करेगी, ठीक है, वेस्टर्न घाट्स को लेके। अंडर इकोलॉजिकल अथॉरिटी जो है ये किसके अंडर आती है, ministry of environment and forest के, ठीक है। तो Kasturirangan कमेटी के द्वारा बोला गया कि करंट लीगल फ्रेमवर्क लाने की ज़रूरत है, जैसे कि state pollution control board and जो बायोडाइवर्सिटी बोर्ड है, स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड है, इनको मिलके यहाँ पे काम करने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि यहाँ पे क्या किया जाएगा, इंस्पेक्शन किया जाएगा चीज़ों का कि कहाँ पे चीज़ें फ्रेजाइल हैं, कहाँ पे पॉल्यूशन ज़्यादा है, वहाँ पे जो है एक्टिविटीज़ जो रहेगी स्पेशली माइनिंग की और भी जो इंडस्ट्रीज़ की, ठीक है, हज़ार्डस इंडस्ट्रीज़ हैं, उन चीज़ों की मनाही की जाएगी। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब कर्नाटका गवर्नमेंट का क्या कहना है, कर्नाटका गवर्नमेंट क्या बोल रही है कि जो फॉरेस्ट कवर है और गवर्नमेंट जो यहाँ पे बात कर रही है कि प्रोटेक्ट करेंगे बायोडाइवर्सिटी स्पेशली वेस्टर्न घाट्स की, तो स्टेट गवर्नमेंट का मानना है कि इम्प्लीमेंटेशन है जो रिपोर्ट की, ठीक है, वो नहीं की जाएगी, स्पेशली डेवलपमेंटल जो एक्टिविटीज़ है इस रीजन में वो कंटिन्यू रहेंगी। Kasturirangan Report के द्वारा ये बोला गया कि जो सैटेलाइट यानी कि Kasturirangan Report जो प्रिपेयर की गई है वो किस बेस पे की गई है, सैटेलाइट इमेजेस के बेस पे की गई है। ग्राउंड लेवल पे क्या रियलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है, ठीक है, ये यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है। और पीपल जो है इस रीजन के स्पेशली किस पे डिपेंड है, एग्रीकल्चर पे डिपेंड है, हॉर्टिकल्चर एक्टिविटीज़ पे डिपेंड है। अगर इसको इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया जो है वो घोषित कर दिया गया तो लोग जो है जो डिपेंड है फुली, पूरी, पूरी तरह एग्रीकल्चर पे, हॉर्टिकल्चर एक्टिविटीज़ पे, वो सारी चीज़ें जो हैं वो बंद हो जाएंगी और लाइवलीहुड पे सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा। प्रायोरिटी की अगर बात करें तो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन जो है तो अंडर फॉरेस्ट प्रोटेक्शन एक्ट 1980 के अंडर इसको रखा गया है, ठीक है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं वेस्टर्न घाट्स के बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। वेस्टर्न घाट्स को वेस्टर्न घाट्स क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो रेंजेस है, माउंटेन रेंजेस देखने को मिलती हैं और ये काफ़ी ज़्यादा hotspot, hottest hotspot area, biodiversity area है, अ, आठ में से जो वन है, ठीक है, इन दी वर्ल्ड, ठीक है। तो वेस्टर्न घाट्स जो हैं इसमें थर्टी नाइन, अ, प्रॉपर्टीज़ इंक्लूडेड है, जैसे नेशनल पार्क हो गया, रिजर्व फॉरेस्ट हो गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं। माउंटेन रेंजेस जो हैं कवर करता है approximate, approximately one, one lakh forty thousand square kilometre, sixteen hundred kilometre ये लॉन्ग एनक्रिप्टेड है, लो माउंटेन पासिस हैं यहाँ पे, प्लाकट पास है, पालघाट गैप है। यूनेस्को के द्वारा at least three twenty five globally threatened बोला गया है जो यहाँ पे स्पीसीज पाई जाती हैं वेस्टर्न घाट्स में। वनरेबल स्पीसीज जो है वो कितनी है, वन ट्वेंटी नाइन है, एंडेंजर्ड वन फोर्टी फाइव है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड फिफ्टी वन है। अगर वेस्टर्न घाट्स की बात करें, यहाँ पे प्रोटेक्टेड जो एरियाज़ हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत इसको प्रोटेक्टेड एरियाज़ में रखा जाता है और इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 भी इम्प्लीमेंट किया जाता है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 भी यहाँ पे पिक्चर में रहता है। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं डेफिनेशन क्या है इको सेंसिटिव एरियाज़ की, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। फीचर्स जो है इको सेंसिटिव एरियाज़ के क्या है, biological and ecological rich, valuable और यूनिक रहता है ये। लार्जली ये लार्जली इररिप्लेसेबल है अगर इसको डिस्ट्रॉय किया जाए तो, ठीक है। हाई वैल्यू है स्पेशली ह्यूमन सोसाइटीज़ के लिए, मेंटेन इसको रखा जाएगा। इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है इस एरिया को लेके, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा फ्रिजाइल रहता है। कंजर्व किया जाए स्पेशली जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, ठीक है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को कंजर्व करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए ये इसके फीचर्स है इको सेंसिटिव एरियाज़ के, ठीक है। कंटेंट क्या है इको सेंसिटिव जो एरियाज़ है, sacred forest protecting origin of rivers. Sacred यानी कि काफ़ी ज़्यादा धार्मिक महत्व भी काफ़ी ज़्यादा रहता है इस एरिया का। इंपॉर्टेंट ब्रीडिंग जो है habitats Kokare Belur, pelicanry in Mandya district Karnataka में ये इंपॉर्टेंट ब्रीडिंग हैबिटेट्स है, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। उसके अलावा बात करें वेस्टर्न घाट्स के बारे में, ये तो पहले बता दिया कौन कौन सी स्टेट्स आती हैं। Seven percent original forest cover है यहाँ पे, ठीक है। तो कौन कौन सी स्टेट्स है, ठीक है, तो west, west coast of India में ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं, क्लियर। Kasturirangan Report की बात करें, जो डॉक्टर कस्तूरी रंगन थे, ये फॉर्मर इसरो के चेयरमैन भी रह चुके हैं, न्यूक्लियर साइंस एक्सपर्ट हैं ये, ठीक है, और साथ ही साथ साइंटिफिक एडवाइज़र भी रहे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के। और साथ ही साथ जो रिपोर्ट पेश की गई थी, ठीक है, W G double E P report जो है, ठीक है, तो इनके द्वारा सारा जो इम्प्लीमेंट किया गया एक्शन प्लान और इकोलॉजिकल सेंसिटिव जो जोन है, ठीक है, तो इसके बारे में भी यहाँ बात की गई। और थर्टी सेवन परसेंट जो इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन है वेस्टर्न घाट्स का, ये इनको, इनके द्वारा बोला गया, ठीक है। गाडगिल रिपोर्ट जो है टू थाउजेंड टेन में गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया गया गाडगिल रिपोर्ट को वेस्टर्न घाट्स के लिए इकोलॉजिकल इकोलॉजिकल एक्सपर्ट पैनल जो हेड किया गया माधव गाडगिल के द्वारा। कमीशन के द्वारा जो रिपोर्ट सबमिट की गई, कब की गई, थर्टी फर्स्ट अगस्त टू थाउजेंड इलेवन में की गई। और साथ ही साथ इनके द्वारा तीन जोन्स बनाने की बात की गई, जो इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन जो हैं, ठीक है, जोन फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। गाडगिल रिपोर्ट जो है इनके द्वारा कंसीडर किया गया कि इतना जो एरिया है ये इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया में आएगा, यानी कि जितने भी वेस्टर्न घाट्स वाले स्टेट्स हैं वो सारे इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरिया में रखे जाएँ, तो इनके द्वारा ये सारी बातें बोली गई। अगर वे फॉरवर्ड में बात करें तो क्या क्या ज़रूरत है हमें कंसीडर करने की, जो स्पेशली जो क्लाइमेट चेंज की अभी कंडीशन देखने को मिल रही है उसको कंसीडर करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। इम्पैक्ट जो पड़ रहा है स्पेशली लाइवलीहुड के ऊपर, जितने भी लोग हैं वहाँ पे, ठीक है, इसके कारण क्या हो सकता है, हमारी जो नेशंस की इकोनॉमी है वो हर्ट हो सकती है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जो लोग हैं उनकी जो रोज़ी रोटी चलती है स्पेशली एग्रीकल्चर पे बहुत ज़्यादा डिपेंड है वो। अगर ये सारी चीज़ें वहाँ पे इम्प्लीमेंट हुई तो लोगों की जो रोज़ी रोटी है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा और काफ़ी ज़्यादा ये एरिया जो है काफ़ी ज़्यादा फ्रिजाइल है। हम अगर वहाँ पे डेवलपमेंट करना है, ठीक है, या फिर वहाँ पे चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना है कि ये इको सेंसिटिव जोन्स हैं, तो दोनों चीज़ों को साथ लेके चलना पड़ेगा, क्लियर, ताकि लोगों की लाइफ के ऊपर भी इम्पैक्ट ना पड़े, क्लियर है। तो फर्दर डिले अगर किया जाए इम्प्लीमेंटेशन का तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि वो एरिया जो है काफ़ी ज़्यादा फ्रिजाइल एरिया है। अगर वहाँ पे कंटिन्यू माइनिंग होती रही, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता रहा, तो लैंडस्लाइड के केसेस जो हैं वो काफ़ी बढ़ सकते हैं, ठीक है। होलिस्टिक अप्रोच लेके हम लोगों को चलनी पड़ेगी। जो फॉरेस्ट लैंड है उस, उसके जो प्रोडक्ट है, सर्विसेज है, वो कैसे हमने चीज़ों को प्रोटेक्ट करना है, ये भी ध्यान में रखना पड़ेगा। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। ये था important topic related to Gadgil committee and Kasturirangan report जो निकल के आई थी, उसके बारे में डिफरेंस भी आपको अच्छे से बता दिया मैंने। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, पूछा जा सकता है आपको Kasturirangan कमेटी जो है वो किससे रिलेटेड है, क्लियर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पीडीएफ इसकी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। Thank you for watching my video. जय हिंद।